न कष्ट न तकलीफ तो क्या मजा है जीने में, न कष्ट न तकलीफ तो क्या मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान भी थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। अगर कुछ करने का जज्बा है, कुछ करने को सोचा है, तो ठंडी वंडी थोड़ा मतलब अनदेखा हो जाती है। और हम लोग कक्षा आठ की मैथ पढ़ रहे थे, उस दिन जब गांव गए हुए थे आपने देखा हुआ था, लेकिन उसमें कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा था, है ना। तो कौन कौन जुड़ा है कमेंट करके बताइए। अच्छा दिख रहा है ना, कोई समस्या तो नहीं है? अरे कुछ तो बोलोगे तब समझ में आएगा ना कि हाँ क्या हो रहा है, कैसे क्या, बताइए, सब कुछ ठीक है ना? चलिए फिर हम लिखते हैं, आगे चलते हैं। अभ्यास आठ का बी सी कौन सा क्या चल रहा था, आप लोग कुछ बताएंगे? बोलिए जल्दी से, कमेंट तो करिए ना कुछ तो मालूम चले। देखिए हम लोग देख रहे थे भाग करना, बीजीय व्यंजकों का भाग, मतलब वो भाग सीधा सीधा नहीं, टेढ़ा मेढ़ा वाला भाग। और देखिए वो कैसे है टेढ़ा मेढ़ा वाला भाग में, पर जो जुड़े हैं वो काहे शर्मा रहे, कमेंट नहीं कर रहे कोई। सरिता वर्मा जी गुड मॉर्निंग, अशोक कुमार, अच्छा ठीक है। पहला सवाल एक बताइए, छोटा सा हो सकता है आप लोग बोलने लगे। आ, जैसे कि अगर हमने कहा कि आठ यक्स वाई, इसमें आप दो से भाग करिए तो कितना बार जाएगा, कोई बताएगा? आठ एक्स वाई में दो से भाग करेंगे तो कितना बार जाएगा? देखो यहाँ पर हम क्लियर कर देंगे छोटा से लेके बड़ा तक। उस दिन जो पढ़े थे उसको जाने दो, आज फिर से रिपीट कर देते हैं। इस तरह से अगर हम इसमें बोलें कि आप फोर्टीन में टू का डिवाइड करो तो कैसे करते हैं? चल तो रहा है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है? बता दो जल्दी से अगर ना चल रहा हो, कोई भी समस्या हो तो, आवाज वगैरह का कोई भी इशू हो तो बता देना। चलिए इसमें आप जानते हो कैसे करना है। देखिए हमें लाना क्या है, दो में कोई ऐसे नंबर का मल्टीपल करें कि क्या आ जाए, फोर्टीन आ जाए। अब बताओ कौन सा वो गिनती हो सकती है जिसको गुणा करने पे चौदह आ जाए, ठीक ना। उसी तरह से इसमें हमें दो में किसी ऐसे गिनती का गुणा करना है कि आठ एक्स वाई आ जाए। अब कोई बताएगा क्या भरेंगे, कोई बताएगा? देखिए अगर यहाँ पर कोई भी नंबर हम मान लें, वैसे भी मान लेते हैं कि हम नहीं पता है हमें तो हम कुछ मान लेते हैं। मान लो कि हम इसमें ए का गुणा करें तो यहाँ से अगर ए निकालेंगे तो ये चौदह बटा का हो जाएगा, दो हो जाएगा, मतलब सात, यानी कि कितना बार जाएगा भाग हमारा, सात बार जाएगा। देखो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ कैसे होता है। तो सात बार जाएगा मतलब ये देखो फोर्टीन हो गया और घटा लिया जीरो आ गया, ये भाग पूरा हो गई। इसमें क्या होगा, मान लो इसमें भी हम ए बार गुणा करें तो ए का मान कितना आएगा, आठ एक्स वाई, ये गुणा में है इधर भाग में हो जाएगा तो ये कट जाएगा, चार आ जाएगा एक्स वाई, यानी भागफल कितना आया, फोर एक्स वाई आया ना। ये देखो फोर एक्स वाई, तो ये हो जाएगा आठ एक्स वाई, घटा लो जीरो जीरो हो गया, है ना। कितना आसान बताइए, आसान है ना। अगर कोई कंफ्यूजन है तो बता दीजिएगा। आ रहा समझ में ना? <coughs> मजेदार है, कोशिश करेंगे तो और मजेदार हो जाएगा। चलिए ये तो छोटा सा था, आपको हमने बता दिया कैसे जानते हैं कि ऊपर कितना बार जाएगा, ये भी मैंने बता दिया है ना। ये लिंक शाम को ही शेयर कर दिया गया था, अभी सब सो ही रहे हैं तो हम क्या करें, अब किसी को जगाने थोड़ी जाएंगे। ये हो गया पहला। चलिए दूसरा, यही होता है भाग करना। अभी इसमें बड़ा बड़ा भी दिखाएंगे। ये देखिए उस दिन कॉपी पेन से हमने आपको पढ़ाया था, लेकिन उसमें नहीं मजा आता है क्योंकि वहां पे जगह नहीं होती ना लिखने का। कुछ लोग और भी जुड़े हैं लेकिन बोलने में शर्मा रहे हैं, वो बोल नहीं रहे। चलिए दूसरा सवाल देखिए। आ, जैसे अगर नौ एक्स का स्क्वायर और वाई है और इसको भाग करना है तीन वाई से, कोई बताएगा कितना बार जाएगा? एकदम बेसिक से चलेंगे हम लोग, छोटे से। ये वो भाग नहीं है बारह पंद्रह वाला, इसमें यक्स वाई दिख रहा है, इसको देख के तो काफी लोग को परेशानी महसूस होने लगती है। जैसे तीन का अगर इसमें हम भाग करने को बोले, मान लेते हैं चलो पंद्रह में, एकदम आसान वाला, बताइए कौन कौन कर लेगा इसका भाग? इसमें तो कर लोगे ना, हर कोई कर लेगा। जल्दी से बोलो कितना बार जाएगा। शक्ति चौहान, संदीप दंदोतिया जी जुड़ चुके हैं हमारे साथ, कपिल जी भी जुड़ चुके हैं, सरिता वर्मा और कुछ स्टूडेंट जो हैं वो देखिए साथियों, अभी अभी लाइट चली गई जस्ट। अगर अभी ये लाइट बुझ भी जाएगी, थोड़ा सा दिक्कत चल रही है, तो आप भागिएगा मत। हम क्वेश्चन करेंगे, आप आंसर दीजिएगा। ओरल क्लास चलेगी, मौखिक चलेगी, अभी फिर तुरंत लाइट आएगी, ठीक ना? साथ निभाइएगा, भागिएगा मत। चलिए आगे चलते हैं। देखिए अभी उम्मीद है ये लाइट बुझ भी जाएगी जो जल रही है, फिर कुछ ना दिखेगा इधर से, लेकिन हम बोलेंगे, आप आवाज़ सुन के आंसर दीजिएगा। क्लास मत छोड़ के जाइएगा। और वैसे ये कोई कंफर्म नहीं कि हाँ बुझ ही जाएगा सब, अभी उम्मीद है जलने की। चलिए ठीक है ना, बात समझ रहे हो? लवकुश यादव मिर्जापुर से, कपिल पिंटू, क्लास छोड़ के मत जाइएगा। गुड मॉर्निंग सभी को। कुछ भी ना दिखेगा, लेकिन हम जो क्वेश्चन करेंगे उसका आंसर कमेंट करना बस, ठीक है ना, अगर अच्छे से पढ़ना है तो। चलिए ये बताओ, ये कितना बार जाएगा भाग? राजगोपे जी, राहुल यादव नाम है आपका। अच्छा देखो इसमें क्या करना है, हमें तीन का भाग करके किसी तरह से पंद्रह लाना है। क्या लाना है? फिफ्टीन लाना है, है ना, फिफ्टीन लाना है। तो ऐसे तो आप बता लोगे कि पांच बार जाएगा, लेकिन जिनको नहीं पता वो क्या करेंगे, वो कहाँ से पूछेंगे? हम मान लेते हैं कि हमें इसमें ए बार गुणा करने पे पंद्रह मिलता है। कितना बार? ए बार। तो यहाँ से हम ए बराबर निकालेंगे तो ये पंद्रह बटा तीन, यानी ए का मान कितना आया? पाँच। ये हमें सही सही मान पता हुआ कि पाँच बार जाने पे क्या आएगा, पंद्रह आएगा। और ये पाँच हम यहाँ पर अगर रख दें तो ये देखो यहाँ पंद्रह होएगा और ये कट के जीरो होएगा, है ना। बात समझ में आई? उसी तरह से हम यहाँ भी फाइंड करेंगे। जैसे यहाँ पर हमने ढूंढा ना, यहाँ पर हमने ढूंढा ना कि कितना बार जाएगा ये, उसी तरह से यहाँ भी ढूंढ लेंगे। हम इसकी कंपेयर इससे कर रहे हैं जिससे आपको समझ में आए, नहीं तो फिर आप कहोगे ऐसे ही तो कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा है, है ना। अब बताओ ये साइड वाला क्वेश्चन कौन कौन कर लेगा? जो साइड में है सवाल, इसको कौन कौन कर लेगा? अब देखो वैसे हमें क्या करना है, ये देखो मुसीबत फिर से आ गई। तीन वाई का गुणा करना है किसी नंबर में और लाना है नौ एक्स का स्क्वायर वाई, ठीक है ना। ये करना था, क्या करना था? तीन वाई का गुणा करके नौ एक्स स्क्वायर वाई लाना है। अब कितनी बार जाएगा तो आएगा कुछ पता नहीं है, तो क्या करेंगे हम मान लेते हैं कैपिटल ए बार ये जाएगा। कितनी बार? Capital A. अब जो लोग काफ़ी समझदार हैं, बुद्धिमान हैं, वो बताएं कितनी बार जाएगा, फाइनल में कितनी बार जाएगा।
बताएगा कोई? तीन एक्स बोल रहा है कोई। चलो ठीक है, देखते हैं। यहाँ से अगर हम ए बराबर निकालेंगे तो क्या आएगा, ये नौ एक्स का स्क्वायर वाई इधर से पहले से रहेगा, ये तीन वाई इधर जाएगा तो नीचे हो जाएगा, है ना। बस यही काट पीट लेना है। तो क्या हो जाएगा, वाई से वाई काट दो चुपके से, तीन से नौ को काट दो, क्या आएगा, तीन त्रिक का नौ, तो ए बराबर आ जाएगा तीन यक्स का स्क्वायर। देखो आपका आंसर सही था मिस्टर, लेकिन थोड़ा गलत था, है ना। कितना आया, थ्री एक्स का स्क्वायर, ऊपर जाएगा थ्री एक्स का स्क्वायर और फिर ये आ जाएगा नौ एक्स का स्क्वायर वाई, है ना आसान। देखो जीरो जीरो आ गया। कौन कौन कर ले जाएगा अब, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आवाज़ वगैरह कम होगी, कोई समस्या होगी तो बताइएगा कमेंट करके, इसीलिए तो हम आपको इकट्ठा करते हैं ना बोलने के लिए। चलिए हो गया ना इतना। अभी इतने से ही कल्याण नहीं होने वाला, अभी बड़े-बड़े सवाल भी करने पड़ते हैं। ये तो छोटा-छोटा है जो कि आप पहले से पढ़ चुके हो, ये तो हम दोबारा से इसको बता दे रहे हैं क्योंकि कुछ बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जो काफ़ी कम दिमाग लगाना चाहते हैं, तो उनके लिए। अभी आगे देखना, इसमें और बड़ा-बड़ा भी है। अब आप लोग आंसर बताओगे खुद से। तीसरा, अगर हम दो वाई से भाग करें आठ यक्स वाई का स्क्वायर में, तो भागफल होगा। जल्दी से बताओ कमेंट करके, देखते हैं कौन-कौन सही उत्तर देता है। इसमें अगर भाग करेंगे तो भागफल क्या होगा? ऑप्शन नंबर पहला चार होगा, दूसरा चार यक्स होगा, तीसरा चार यक्स वाई होगा और चौथा जो है ना नाट होगा। इनमें से कोई ना होगा। देखते हैं सबसे पहले उत्तर किसका आता है, जिसमें आ, पिंटू कुमार जी, पिंटू कुमार का आ गया है। और परवीन जी, क्या वरी हो रही है आपको? परवीन सागर, बस और कोई नहीं। कुछ लोग तो लजा रहे हैं वैसे, कुछ ना बोल रहे हैं। अरे कुछ तो बोलो गलत सही। क्या आएगा? संदीप, इरशाद। और देखिए निकालना होता है ना सिंपल सा, आप लोग जानते हो, काफ़ी समझदार हो, लेकिन बोलते नहीं हो यार, ये गड़बड़ है। पंकज कुमार आज नए नए जुड़ चुके हैं, एक और भी पंकज, पंकज फोर हैं ये। राजगोपे का आया फोर एक्स वाई। देखो भाई सिंपल सी बात है, क्या आएगा मुझे नहीं मालूम, लेकिन हम निकाल के दिखाएंगे।
देखिए टू वाई में हम किसका गुणा करें कि आठ एक्स वाई का स्क्वायर आए। बता, यही तो लाना है ना, यही तो लाना है। टू वाई में किसी ऐसे नंबर का गुणा करना है कि आठ एक्स वाई स्क्वायर आ जाए। इसको कैसे जानते हैं कि ये कैसे आ जाए? इसको ऐसे जानते हैं जैसे अभी अगर हमें भाग करना हो बारह में तीन का, तो हम क्या कहेंगे? हम कहेंगे कि तीन में किसका गुणा करें कि बारह हो जाए। बोलो, कहेंगे ना, यही तो कहेंगे कि तीन में किसका गुणा करें बारह हो जाए। तो वैसे इसमें क्या कहते हैं, इसमें ये कहते हैं कि दो वाई में किसका गुणा करें कि आठ एक्स वाई का स्क्वायर हो जाए, है ना। बात समझ रहे हो ना, मजा आ रही ना? तो बस वैसे गेस करके रखो, उस पर कोई भी मान, कोई भी मान रख दो उस पर। चलिए हम इसमें मान लेते हैं कि ए से गुणा करें, किससे? ए से। तो यहाँ से अगर हम ए बराबर निकालेंगे तो बारह बटा तीन बराबर चार आएगा। कितना आएगा? चार, यानी कि चार बार जाएगा तो हो जाएगा। वैसे इसमें भी मान लो कैपिटल ए से, किससे? कैपिटल ए से। अब इसको मिटा दें, इसका काम खत्म। क्या मान लिया? कैपिटल ए से, ठीक। यहाँ से अगर ए बराबर निकालोगे तो ये आठ एक्स वाई का स्क्वायर, नीचे इससे भाग हो जाएगा दो वाई से, क्या हो जाएगा? भाग हो जाएगा। सबके पल लेना पड़ेगा, ये आसान वाला नहीं है। ये दो से कट जाएगा, चार आएगा। वाई देखो ऊपर दो है, नीचे एक है, एक वाई कट जाएगा तो एक वाई बचेगा, चार एक्स वाई। बात समझ में आ रही ना कि नहीं आ रही? आ रही ना, पल्ले पड़ रहा है ना। तो ये फोर एक्स वाई आएगा, यानी कि फाइनल में ऊपर जाएगा फोर एक्स वाई, और जब ये फोर एक्स वाई जाएगा तो आठ एक्स वाई का स्क्वायर आ जाएगा। घटा लो इसको, ये जीरो हो जाएगा, ख़त्म। ये था इसका बेसिक कॉन्सेप्ट जो आप बहुत अच्छे से पढ़ ही नहीं चुके हो बल्कि घोल के पी चुके हो, जो लोग पहले से जुड़े हैं, ठीक ना। चलिए फिर हम लोग आगे चलते हैं। बस ये सफ़र ऐसे ही चलता रहे धीरे धीरे, न भागना है ना रुकना है, बस चलते रहना है,
धीरे धीरे न भागना है ना रुकना है, बस चलते रहना।
चलते रहना है,
न भागना है ना चलते रहना है,
धीरे धीरे चलते रहना है, लगातार चलते रहना है।
धीरे धीरे चलते रहना है, लगातार चलते रहना।
आवाज़ वगैरह ठीक है ना सब? और कुछ लोग जो अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए वो कौन से अफसोस में हैं, जल्दी से लाइक कर दीजिए, उसके बाद आगे चलते हैं।
आवाज।
और ये सब कमेंट वमेंट का डिलीट कर रहे हैं जी, गलत गलत कमेंट करके फिर डिलीट कर देते हैं, बहुत आप लोग चालाक हैं वैसे।
चलिए ठीक है, तो ये हो गया। अब हम चलेंगे बुक वाले सवाल में, लेकिन उसके पहले आप लोग थोड़ा सा आजमा तो लोग खुद को, देखते हैं कौन कौन पढ़ रहा है, कौन कौन वैसे ही आया है, मम्मी पापा के डांटने पीटने से बैठा है। देखिए आप लोगों ने जो अभी तक पढ़ा, अगर ईमानदारी से पढ़ा होगा तो आंसर बताएंगे, अगर वैसे बिना मन के देख लिए तो फिर शर्माएंगे बस। चलिए अब हमें क्या करना है, ये भाग करना है तीन वाई का स्क्वायर और ये है सत्ताईस यक्स वाई का स्क्वायर। इसमें कितना बार भाग जाएगा जल्दी से कमेंट करके बताओ फटाफट, कितनी बार जाएगा। ऑप्शन नंबर पहला है नौ बार जाएगा, दूसरा नौ एक्स बार जाएगा, तीसरा, अरे तीसरा नहीं सी नंबर नौ एक्स वाई जाएगा, और चौथा नंबर इसमें ऑप्शन जो है ना वो नौ वाई बार जाएगा। जल्दी से बता दो कमेंट करके, सवाल नंबर है ये फोर, तो लिखोगे फोर ए फोर बी या फोर सी। देखिए इस समय अभी करंट टाइम में हमारे साथ पंद्रह छात्र छात्राएं जुड़े हैं, जिसमें से लगभग सब पहले से ही जुड़े हैं। <coughs> इसमें सबसे पहला उत्तर आया है पिंटू कुमार का, दूसरे नंबर पर पंकज कुमार हैं, फिर श्रवण कुमार, संदीप हैं, उसके बाद राज गोपे हैं और फिर राजशेखर हैं, और कुछ और भी लोग जग रहे हैं। सुबह हो रही ना तो सब उठ रहे हैं धीरे धीरे, कोई उठ रहा है मन से, कोई ज़बरदस्ती उठ रहा है, है ना अखिलेश कुमार। चलें आगे, चलिए ये भी बहुत मुश्किल से उठे हैं, इनको इतनी बार उठाया हूँ तो उठा के बैठा है लड़का ये। चलिए पांचवा सवाल का जवाब दीजिए। देखिए पांचवा सवाल में क्या है, आ, इसमें लाना है नौ यक्स का घात जो है ना वो, यार क्या हुआ भाई, कौन सी मुसीबत आ गई, फिर से चली गई, भले गई, देखना इधर जाने दो। नौ एक्स का घात पाँच है, इसमें हमें देना है भाग यक्स से, किससे देना है, एक्स से। अब चलो अगला सवाल का जवाब दीजिए जी। सभी को गुड मॉर्निंग, जो उठे हैं वो भी, जो नहीं उठे उनको भी। पहला इसमें यक्स बार जाएगा, दूसरा नौ एक्स घात चार बार जाएगा, तीसरा नौ एक्स का स्क्वायर जाएगा, चौथा है नॉन ऑफ these. अभी पता नहीं कौन नौटंकी शुरू हो गई सुबेरे सुबेरे लाइट कटने वाली।
बोलो जल्दी से। सवाल नंबर पाँच है, अगर ए सही है तो आप लिखोगे फाइव ए, अगर सी सही है तो लिखोगे फाइव सी, अगर बी सही है तो five B. Bhuvanesh Kumar ji good morning जी। श्रवण कुमार, गलत तरीका है, सभी का तरीका गलत है, मैंने ये तरीका बताया ना। सवाल नंबर पाँच है, ए सही है तो पाँच ए, सवाल नंबर पाँच है, अगर बी सही है तो पाँच बी, इस तरह से कमेंट करो ना। आप लोग उल्टा पुल्टा काहे करते हो। आगे चलें, देखिए अब हम इसमें केवल आंसर बताएंगे, बाकी समझा चुके हैं। जो अभी अभी जुड़े हैं वो पीछे क्लास देख लेंगे, तब समझ जाएंगे कैसे हुआ। तीन का भाग करोगे नौ बार जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। एक्स भी लाना है इसलिए साथ में एक्स भी ले जाओगे तो यहाँ एक्स भी आ जाएगा। वाई का स्क्वायर लाना है, यहाँ ऑलरेडी वाई का स्क्वायर है, ये हो गया, बस बात खत्म। बी नंबर सही है, फोर का बी। आप लोगों को क्या लिखना था, फोर बी लिख के कमेंट करना था। क्या लिखना था, फोर बी, ठीक। चौथा में बी हो चुका है, चलो ठीक है। पांचवा में देखते हैं क्या होता है। देखिए ये सब आप लोग कर ले जाओगे तो फिर आप कुछ मुश्किल नहीं रहेगा। पांचवा में देखते हैं, देखिए इस सब के बारे में हम बहुत देर से देख रहे हैं। एक्स का भाग करना है नौ एक्स का घात पाँच में। जरा ध्यान से देखो तो जो लाना है उसमें नौ लाना है, इसमें तो नौ है नहीं कहीं, है ना। तो क्या करेंगे, नौ बार जाएगा अगर तभी तो नौ आएगा यहाँ पर, सिंपल सी बात है, है ना। तो नौ बार जाएगा तो ये हो जाएगा नौ एक्स, क्या हो जाएगा, नौ एक्स, लेकिन घात पाँच लाना था तो पाँच घात तभी आएगी जब यहाँ चार घात हो, एक घात ये पाँच हो जाएगी। तो नौ एक्स की घात चार इक्वल ये हो जाएगा नौ एक्स घात पाँच, घटा लो, हो गया काम खत्म, यानी कि नाइन एक्स की पावर फोर। फाइव का भी बी सही है। कुछ लोग कंफ्यूजन में होंगे फाइव बी कैसे हुआ। देखो इधर एक्स से भाग करेंगे नौ एक्स घात पाँच में, तो इसका मतलब ये हुआ एक्स में किसका मल्टीपल करें कि नाइन एक्स की पावर फाइव हो जाए, है ना। एक्स में किसका मल्टीपल करें कि नाइन एक्स की पावर फाइव हो जाए, तो क्या करेंगे, हम मान लेते हैं कि इसमें ए का मल्टीपल करेंगे, नाइन एक्स पावर फाइव हो जाए, तो ए बराबर लिखेंगे नाइन एक्स की पावर फाइव अपान एक्स। ये देखो इसको पढ़ाना जीरो लेवल से, ऊपर पाँच घात है नीचे एक घात है, ये कट जाएगा तो नौ एक्स घात चार घात बचेगा। मतलब भाग करने पे घातें घट जाती हैं ना, भाग करने पर घातें घट जाती हैं। इसको छाप लीजिए, जिसका मन करे, जिसका ना मन करे वो ना लिखे। जल्दी करें, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं और चलते हैं अपने अपने टॉपिक को लेकर के, भागम भाग मचाते हैं। चलिए आगे चलें, हो गया ना इतना? अब बड़े बड़े सवाल चलेंगे हम लोग लेके। कौन सा? बड़े बड़े सवाल, ठीक है ना। अश्वनी कुमार जी गुड मॉर्निंग, सभी को गुड मॉर्निंग। और जो अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए तुरंत कर दें, और जो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, नए नए स्टूडेंट्स हैं ना, वो तुरंत उसको भी कर लें, जिससे कि बाद में शिकायत का मौका ना रहे। और हाँ, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना। बेल आइकन एक बहुत बड़ी चीज़ होती है यूट्यूब पर, जो उसको नहीं जानता उसका कल्याण नहीं होने वाला पहले। तो बेल आइकन आप सीख लीजिए, ठीक ना, समझ गए हो? आगे चलें, आ, चलते हैं फिर। देखिए इसमें अब हम लोग आगे क्या करेंगे। ये पार्ट 28 में आप लोगों ने काफ़ी कुछ ये सब तो पढ़ लिया था यार, आज हम काफ़ी कुछ रिपीट कर रहे हैं, है ना। आज हमारा उद्देश्य था बड़े बड़े सवालों को बताना, चलिए, लेकिन फिर भी हम सब कुछ रिपीट कर दे रहे हैं, लाइव आए हैं तो। अभी कौन कौन पिछली क्लास देखा है बताओ जल्दी से। ये क्लास नंबर तीस है, अट्ठाईस उनतीस क्लास कौन कौन देखा है जल्दी से यस बोलो। जो नहीं देखा वो या नो नो। ये ज़ीरो लेवल मैथ की क्लास नंबर तीस है, इसमें से अट्ठाईस उनतीस क्लास कौन देखा है? जो मैंने अभी पढ़ाया ये अट्ठाईस क्लास में पढ़ाया गया था। अभी उनतीस तीस में चलेंगे तो काफ़ी आगे हैं हम लोग, है ना। Tuntun Kumar ji good morning, Devendra ji good morning. ये बताओ ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन कौन देखा है? Anubhav Chaturvedi ji good morning. देखा है आप लोगों ने ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन नंबर क्लास देखा है ना? देखा है तब तो समझ में आएगा। <coughs> तो अब हम रिपीट ना करेंगे, जाने दो, नहीं बहुत पीछे हो जाएगा। रिपीट करेंगे तो आगे कब चलेंगे, फिर रिपीट करते रहेंगे। जो नहीं देखे वो पीछे क्लास देख लेंगे अट्ठाईस और उनतीस वाली, सब समझ में आ जाएगा, ठीक ना। चलिए, हाँ तो उस दिन हम इस सवाल को लगाए हुए थे, लेकिन आप लोगों के पल्ले नहीं पड़ा था। अभ्यास पाँच का बी कह रहा था भाग दीजिए, पहला है भाग दीजिए, किसमें भाग देना है, किससे देना है, क्यों देना है, कब देना है, वो सब हम आपको दिखाएंगे। इसमें का गा वाला सवाल था, थोड़ा बड़ा था जो, आठ वाई का स्क्वायर प्लस सिक्स वाई और प्लस वन में टू वाई प्लस वन से। अच्छा ये बताओ इसमें से कौन कौन कर लेगा, इसमें से कौन कौन हल, हल कर लेगा इसको? सिद्दीकी साहब जी बताइए, आएगा कि नहीं? देखिए अभी नेटवर्क चेंज होगा, थोड़ा सा भागना मत, अभी नेटवर्क थोड़ा सा चेंज होगा, भागना मत। देखिए एक बात हम आपको और बता दें, अगर क्लास बीच में कटती है, रुकती है, तो आप भाग के मत जाना, ठीक ना, क्योंकि लाइट जाती है आती है तो नेटवर्क चेंज होता है तो दो सेकंड के लिए रुक जाता है, मतलब पाँच सेकंड के लिए मुश्किल से, तो छोड़ के मत जाना। इसको इससे भाग करना है, इसका मतलब ये है कि ऐसे इसको लिखना है आठ वाई का square plus six Y plus one, इसमें टू वाई प्लस वन का भाग करना है। बहुत आसान है, समझोगे तो, ना समझोगे तो बहुत मुश्किल है। चलिए अब क्या करेंगे, इसमें का हम पहला पद देखते हैं, इसमें का पहला पद, और उसको बराबर करते हैं। क्या करते हैं, बराबर करते हैं। तो चलो हम टू आई का भाग आठ वाई स्क्वायर में कर लेते हैं। ये भी आपस में एक बहुत बड़ा सवाल है। टू वाई का भाग इसमें कितना बार जाएगा, जल्दी से बताओ कितना बार जाएगा, जल्दी बताइए तुरंत। सुजीत कुमार कहाँ से पढ़ाते हैं? अच्छा अभी भेज देते हैं नोटिस आपके पास, पहले बताइए जो पूछा उसको, बताइए बताइए, बोलते रहिए। देखो चार बार जाएगा तो ये आठ आ जाएगा, इतना तो ठीक है ना। Y यहाँ पर है तो यहाँ मान लो y भी आ गया, ठीक है, लेकिन हमें स्क्वायर लाना था, क्या लाना था, स्क्वायर लाना था, इसलिए यहाँ पर भी एक y जाना चाहिए। तो ये देखो आ गया, फोर वाई जाएगा ना, तो चलो हम फोर वाई लिख लेते हैं, काहे को शर्माना। तो फोर वाई का गुणा करेंगे इसमें तो ये हो गया आठ वाई का स्क्वायर। इतना तो ठीक था, लेकिन अभी ये गड़बड़ क्या है, देखो ऊपर जो भी जाता है भागफल उससे भाजक में गुणा होता है ना, तो ये तो कोई रूल है नहीं कि केवल आधे में कर लेंगे आधा छोड़ देंगे, तो ये गुणा फोर वाई का पूरे में होगा, ठीक है, पूरे में होगा। तो इधर देखो किसमें, फोर वाई का गुणा होगा टू वाई प्लस वन में, इतना समझ रहे हो ना, ये टू वाई प्लस वन पूरे में गुणा होगा, तो ये हो जाएगा फोर टू जा एट वाई का स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा फोर वाई का वन में होगा तो फोर वाई।
बात समझ में आई ना? तो यहाँ पर बगल में फोर वाई भी आएगा। ध्यान से समझोगे बहुत आसान है। चिन्ह बदल के घटा लोगे इसको, ये कट जाएगा। देखो ये प्लस माइनस घटेगा तो छः वाई से चार वाई घटाओगे तो दो वाई आएगा। इतना मजा आ रही ना। अब क्या करेंगे, जो ऊपर बचा है वन उसको लिख लो, बस हो गया इतना। लेकिन अभी यहीं छोड़ना नहीं है। अब अगर आप देखो एक बात, यहाँ टू वाई प्लस वन है, यहाँ भी टू वाई प्लस वन है, बराबर है ना, एकदम बराबर है ना। अच्छा एक बात बताओ, कितना बार ले जाएं कि दो वाई प्लस वन आ जाए? जल्दी से बताओ कितना बार ले जाएं, कोई बताएगा कितना बार? देखो इसको थोड़ा सा इधर तोड़ मरोड़ के आपको दिखाते हैं साइड में, साइड में आपको तोड़ मरोड़ के क्या दिखाते हैं कि हमें दो वाई का भाग करना है, दो वाई का भाग करके क्या लाना है, दो वाई लाना है। अब बताओ उतने से भाग करना है उतने लाना है, कितनी बार जाए, कितनी बार, वन बार ना। हाँ जी बिल्कुल वन बार जाएगा, वन बार जाएगा तो वन बार जाएगा तो टू वाई आ जाएगा। कितनी बार, वन बार जाएगा तो वैसे यहाँ भी जाएगा धन वन बार। और हाँ यहाँ प्लस माइनस का ऐसे समझते हैं, यहाँ तक हो गया था, उसके बाद जो चिन्ह लगा था उसी आधार पे वहाँ लगाते हैं, तो वो प्लस हो गया। और इसमें गुणा करेंगे, वन का गुणा करेंगे टू आई प्लस वन में तो कितना आएगा, इधर देखना वन का टू में आई में करोगे two I plus A one, तो ये टू आई प्लस वन आया। घटा लो इसको, ये देखो कट गया, खत्म हो गया। चाहे काट लो या घटा लो, जीरो लिख लो, बराबर मतलब एक ही हुआ, ठीक ना। तो ये हो गया क्लियर आपका बात। अब हम आगे चलते हैं। इस तरह से देखिए थोड़ा बड़ा था लेकिन समझ में आ गया। ये पीडीएफ फाइल वाइल में मैं थोड़ा समझ में नहीं आता हाथ गिराने से। उस दिन देखिए दिवाली के दिन हमने इसको पढ़ाया था, लेकिन उसमें मज़ा कम आया था, मुझे खुद ही लग रहा था। इतना बात ठीक है ना? किसी को कोई कंफ्यूजन हो तो बता देना। नहीं है ना कोई कंफ्यूजन नहीं ना? चलें आगे, ठीक है। तो इसको आप कर ले जाओगे। ये था बुक का ही सवाल आपके। एक ठीक और है इसमें जो मैंने उस दिन बताया था, उसको भी हम आपको आज फिर बता दें कहें तो। आ, लेकिन इसको तो आप लोगों ने किया था यार तिरानवे अस्सी पर। एक मिनट रुकना थोड़ा सा, अगला सवाल देते हैं आपको, इसको नोट कर लो जिसको जिसको लिखना है, जिसको लिखना है इसको लिख लीजिए।
हम्म ठीक है, लिख लिया ना। थोड़ा टफ होता है इसलिए हम रिपीट कर देते हैं, जो टफ होता है उसको हम फिर से बता देते हैं बार बार। देखिए है तो ये ज़ीरो लेवल मैथ कहा जाता है, कक्षा आठ की गणित है, लेकिन जो S S C, C G L, I S, P C S देने वाले हैं ना, वो भी इसमें कभी-कभी झुलस सा जाते हैं, क्योंकि इसमें कुछ ऐसा ऐसा तिकड़म मिल जाता है जो काफ़ी उलझा हुआ होता है। अभी देखिए कैसे, जैसे अगर भाग करना है four Z cube plus six Z का स्क्वायर, क्वेश्चन नंबर लिख लो यहाँ पर छः नंबर लिख दे रहे हैं। वैसे आपके जो बुक में है ना वो घा नंबर है, वही नंबर लिख दें क्या, दूसरा का घा, दूसरा का घा। सवाल समझना क्या है बस, फोर जेड का क्यूब, फोर जेड का क्यूब प्लस सिक्स जेड का स्क्वायर माइनस जेड, इसको भाग करना है वन अपान टू जेड से। किससे करना है, divide by one upon two Z. इतना ही नहीं, इसमें एक लफड़ा और है, वो ये माइनस में है। क्या है ये, माइनस में है। थोड़ा और दूर लिखें, ये देखो minus one upon two Z. अब बताइए इसमें से कौन कौन कर ले जाएगा इसको, इससे इसमें भाग करना है। जैसे आपने अभी तक पढ़ा होगा कि चार आठ पाँच में डिवाइड बाई पंद्रह, इसमें तो कुछ समझ में आता है कि चार छः आठ पाँच दो चार है, हाँ भाग कर ले जाएंगे, है ना। लेकिन एमा बिल्कुल नहीं पल्ले पड़ता है, है ना जी। गुड मॉर्निंग तो बोल रहे हैं। अच्छा, अभी तक सरिता वर्मा जी दूसरे थे, अब सरिता देवी जी दूसरे हैं जी। गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग। देखिए कभी-कभी कुछ लोग बोलते हैं कि हमारा नाम नहीं बोलते हैं, एक ही जैसे सिमिलर नाम से कमेंट आते हैं तो हमें लगता है कि वही लोग बार-बार लिख रहे हैं, इसलिए हम नहीं बोलते हैं। तो अब क्या करेंगे, ऐसे बनाएंगे, फोर जेड का क्यूब प्लस सिक्स जेड का square minus Z divide by one upon minus one upon two Z. अब मतलब समझना कैसे होगा, क्यों होगा, कब होगा, सब देखना है यहाँ पे, इधर साइड में दिख रहा है ना। चलिए आ, इधर देखिए, चलिए सारी बात क्लियर कर देते हैं। अब इधर देखना, आ, जैसे अभी हमने आपको बताया कि चार का भाग करना है आपको तैंतीस लाना है। क्या करना है? तैंतीस लाना है। तो ये बताओ कितनी बार जाएगा इसमें, कोई बताए? संजय कुमार जी, राहुल सिंह गुड मॉर्निंग, Vishwas Kumar ji good morning, सभी को गुड मॉर्निंग। जवाब दीजिए, लेकिन जवाब दीजिए इसमें कितनी बार जाएगा, कोई बताएगा? नहीं क्लियर है। देखिए इसका मतलब ये हुआ कि चार का गुणा हम कितनी बार करें कि तैंतीस आ जाए। बोलो आएगा तैंतीस क्या? फोर एक सम संख्या है, थर्टी थ्री एक भी सम संख्या है, कभी बराबर नहीं आएगा। हाँ लेकिन लगभग में आ सकता है, अबाउट समथिंग उसके आसपास नियरेस्ट है ना। तो आप जानते हो इसको, लेकिन अगर यहाँ थर्टी टू कर दें तो दोनों सम संख्याएं हैं, दोनों भाज्य संख्याएं हैं, मतलब हो सकता है, है ना, हो सकता है ना। देवेंद्र जी आप ऊपर नंबर दिया गया है, ऐसा नहीं हो सकता आपको प्ले लिस्ट डाल दिया जाए। यूट्यूब पर हमारी सारी क्लास नहीं होती, माफ़ी चाहते हैं। आप नंबर पे संपर्क करिए, क्लास को ज्वाइन करिए, सब मिलेगा। आगे देखिए, अब यहाँ पे कितनी बार ले जाएं, मान लो ए बार ले जाएं, तो ए बराबर निकालोगे तो बत्तीस बटा चार आएगा, चार से काट देंगे आठ आएगा। फाइनल में ए का मान क्या आएगा, आठ। मतलब पता चल गया ना, आठ बार जाएगा। कितनी बार? आठ बार, ठीक। तो ये तो हो गया इसका आंसर। यहाँ पर आठ बार ले जाओगे तो ये हो जाएगा थर्टी टू, घटा लोगे ये जीरो हो गया। हो गया बात क्लियर ना। अब आगे देखना, वैसे कुछ इसमें भी करना है। अच्छा एक बात अगर हम पूछें छोटी सी, जो कि यहाँ झंझट वाली है, उसको समझना। तो चिन्ह उन्ह तो छोड़ दो, ये बताओ एक बटा दो, एक बटा दो में हम किससे गुणा करें कि चार हो जाए, कोई बताएगा? जल्दी से बोलो। वन अपान टू में किससे गुणा करें कि चार हो जाए, कोई बताएगा? वन अपान टू में किससे मल्टीपल करें कि फोर हो जाए, नहीं पता। ना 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 ना, ऐसा नहीं संदीप जी, ऐसा है नहीं, बिल्कुल गलत है। दो नहीं होगा, दो नहीं होगा, गलत है। देखो इधर, हमें नहीं पता, हमें नहीं पता किससे करें, आपको भी नहीं पता, दोनों लोग एक ही जैसे हैं, तो करेंगे क्या? चलिए कोई जुगाड़ लगाते हैं, है ना। जुगाड़ में हम क्या करेंगे, इसमें मान लो कि हम ए से गुणा करें, ना हमार दोस्त ना तो हार दोस्त, और कैसे बोलते हैं उसे, समझ गए ना। हमने क्या किया, ए मान लिया। अब इसको ए बराबर निकालेंगे, इधर है फोर, वन अपान टू इधर मल्टीपल में है ना, उधर जाएगा किसमें हो जाएगा, डिवाइड, मतलब भाग में हो जाएगा। तो ये भाग में हो गया एक बटा दो, क्या हो गया? वन अपान टू। समझ में आ रहा है ना? अब इसको हल करोगे फाइनल में तो ये क्या हो जाएगा? देखो चार के नीचे एक बटा दो बना है, याद रखना, है ना। तो ये फोर और ये वन अपान टू ऊपर आएगा, पलट जाएगा तो टू अपान वन हो जाएगा, फाइनल में आठ आएगा। कितना आएगा? आठ आएगा। ज़ीरो लेवल मैथ अगर आपने शुरू से देखा तो ये सब आप जानते होंगे, अगर ये सब नहीं जानते हो तो और ना आएगा, ठीक ना। तो इस तरह से कितना आया? आठ आया। यानी कि अब हम आपको दिखा दें कैसे आएगा आठ। देखो कैसे आठ आएगा वो भी समझ लो। एक बटा दो में अगर हम आठ से गुणा करें तो चार आएगा। कुछ लोग कह रहे होंगे ऐसे कैसे होगा, देखो इधर ये गुणा करोगे तो ये हो जाएगा क्या, आठ बटा दो हो जाएगा बराबर चार। दो से काटोगे क्या आएगा, चार ही तो आएगा, चार बराबर चार हो गया ना। मतलब समझ गए ना, मतलब अगर हाफ में कहीं भी मल्टीपल करना है तो जितना लाना है उससे दो गुना से करोगे। अच्छा एक छोटा सा सवाल और बताइए, ये सब हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर यही आने वाला है। अच्छा एक बात बताओ आप लोग, वन अपान टू में किसका मल्टीपल करें कि टेन हो जाए, कोई बताए? एक बटा दो में किसका गुणा करें कि दस हो जाए? दो गुना से करेंगे हमेशा, याद रखना, अगर ऐसा कहीं मिलता है तो। एक बटा दो में किसका गुणा करें कि दस हो जाए, कोई बताएगा? देखिए कहते हैं ना, दही से वो दूध से जली हुई बिल्ली दही भी फूक फूक के पीती। काफ़ी समझदार हो गए आप लोग। दुर्गेश प्रजापति, ज्ञान, राहुल सिंह, लालपति जी, सभी का उत्तर आ गया ट्वेंटी। बिल्कुल सही कहा आपने, ट्वेंटी होगा क्योंकि कट जाएगा ना। हाँ तो देखो ये one upon two into twenty बराबर टेन, ये काट दो, टेन आ गया। अब आप लोग काफ़ी समझदार हो गए हो ना, लेकिन एक छोटा सा और भी जवाब देना, जाने दो अब मत, ज़्यादा जवाब मत दो। अच्छा ठीक है, इसी में लेकिन एक बात बता दो, हम वहीं पर लेके चल रहे हैं आपको जहां पर हमें चलना है। कुछ लोग सोच रहे होंगे सवाल कुछ दूसरा लिखे हैं, फालतू बकैती करे जा रहे हैं, है ना, ऐसा आ रहे होंगे विचार। तो ये बकैती इसीलिए कर रहे हैं कि ये सवाल आपको अपने से आ जाए, नहीं तो बाद में इसमें अगर झिलवाएंगे ना तो फिर उलझ जाओगे, फिर आएगा नहीं। देखिए अगर यहाँ माइनस लगा दे तब क्या आएगा, कोई बताएगा? अगर यहाँ माइनस का चिन्ह हो जाए तब क्या आएगा, कोई बताएगा? ना बताओगे?
देखिए माइनस एक हो गया, बाकी सब प्लस प्लस था ना। आग में घी डालने से क्या होता है, आग बढ़ती है कम होती है? बढ़ती है ना। तो यहाँ पर अगर एक माइनस हो जाएगा और यहाँ पे आप ट्वेंटी से मल्टीपल कर दोगे तो कितना हो जाएगा, ये कट जाएगा, टेन आ जाएगा, मतलब ये माइनस टेन बराबर टेन हो जाएगा ना, माइनस में हो जाएगा ना जी बिल्कुल माइनस में हो जाएगा। हाँ तो सिंपल सी बात है, हाँ जी बिल्कुल, अगर प्लस टेन लाना था तो माइनस ट्वेंटी से गुणा करना होगा, बिल्कुल सही कमेंट किया आपने। अगर प्लस का टेन लाना था तो माइनस का ट्वेंटी से गुणा करना होगा, इतना तो ठीक है। अब आगे देखना, हम चलते हैं अपने टॉपिक पे, क्योंकि हम नियरेस्ट उसके पहुंच चुके हैं, सवाल के काफ़ी करीब पहुंच चुके हैं। पहुंच चुके हैं ना, सभी लोग पहुंच चुके हैं, अकेले नहीं पहुंचे। चलिए वन अपान टू जेड का गुणा करके फोर जेड के क्यूब के बराबर करना है। क्या करना है, वन अपान टू जेड का गुणा करके फोर जेड क्यूब लाना है। तो चलो आगे चलते हैं, पहले नंबर नंबर का हिसाब करते हैं। वन अपान टू में हम किसका गुणा करें कि क्या आए, फोर आ जाए। जल्दी से बोलो किसका करें। वन अपान टू में माइनस में है, किसका मल्टीपल करें कि फोर आ जाए, क्योंकि हमें यहाँ फोर लाना है। देखिए दुर्गेश प्रजापति का उत्तर आ गया है, लेकिन ये थोड़ा सा गलत है। थोड़ा सा गलत क्या है दुर्गेश जी, अगर आप आठ का गुणा करोगे तो चार तो आएगा लेकिन माइनस में नहीं आएगा, वो सॉरी माइनस में आ जाएगा, माइनस में नहीं लाना है, प्लस में लाना है, इसलिए क्या करेंगे, माइनस आठ का गुणा करेंगे। और क्यों करेंगे इसको हम पिछले दस मिनट से बता रहे हैं आपको, है ना। तो ये आप काट लोगे तो ये माइनस का चार आएगा, minus one into minus four equal आ गया फोर, तो माइनस आठ बार जाएगा। ऊपर लिख लो चुपचाप माइनस आठ, ऊपर क्या लिखा मैंने, माइनस का आठ, मतलब निगेटिव साइन लगाया है, ठीक। अब तो आपको मिल गया फोर बड़ा बिंदास के साथ, लेकिन यहाँ एक मुसीबत अभी है, वो क्या है, चलो उसको भी दूर कर लेते हैं। जेड जेड वाला है ना, यहाँ पर एक जेड है, यहाँ पर क्या है, तीन जेड है। अब बताओ क्या करें कि तीन जेड हो जाए। एक एक बराबर करेंगे अलग अलग, चर वाला अलग अचर वाला अलग, इससे आपको झंझट ना लगे। अब ये बताओ जेड, एक जेड में किससे गुणा करें कि तीन जेड हो जाए, बताइए जल्दी बताइए, चलो बताओ जल्दी बताओ किससे करेंगे। वाई टी सेड, हीरो की तरह बाल वाले बताओ जल्दी से।
Z square
देखो सिंपल सी बात है, आप जानते हो गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं ना, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं, तो हमें तीन घात लाना है, एक घात है मतलब जेड का घात दो होना चाहिए, तो जेड का घात ये क्या हो जाएगा तीन। बाकी आप लोग समझदार हो यार, काफ़ी दिन से पढ़ रहे हो, बुढ़ा गए हो, कुछ लोग के बाल पक गए हैं, अरे मेरे भी पके हैं। अब देखो क्या हुआ, ये बराबर हो गया ना, आ गया बराबर। अब पूरा पूरा बराबर हो गया तो इसको घटा लो चुप्पे से, और घटाओगे तो जीरो आएगा, काम खत्म इसका, है ना। शुद्ध भाषा तो यही जीरो ही है, कुछ लोग काट देते हैं, वो भी कर सकते हो, लेकिन अभी कुछ गलत है।
Z square
वो क्या गलत है, हमने जो यहाँ जेड स्क्वायर लिखा था इसके बगल में नहीं लिखा, ये अब सही हुआ। तो पहला तो हमारा हो गया काम खत्म, अब दूसरा जो बचा उसको उतारेंगे ना। आपने बहुत सारे ऐसे भागे पढ़ा होगा कि नहीं पढ़ा है। ये देखो जैसे मैंने लिखा चार सात पाँच दो, अगर हम इसमें दो का भाग करते हैं, दो दूना चार, ये कट जाता है, खत्म हो जाता है। ऊपर से सात उतारते हैं ना, बोलो उतारते हैं ना, फिर सात उतारते हैं तो दो का भाग ले जाते हैं, सात में दो तिहाई छः एक आता है, फिर ये हो जाता है, दूसरा उतारते हैं, इसको जानते हो ना। तो बस वैसे ही अब देखना इधर, अब क्या होगा इधर देखना, अब यहाँ पर उतारेंगे सिक्स जेड का एक क्यूब, देखो ये जीरो है, इसको ना लिखें तभी अच्छा है, काट दो नहीं तो इसी में कंफ्यूज करेगा। अब बताओ, अब बताओ जल्दी से, पहले सिक्स को बराबर करो इसके, कैसे करोगे, वन अपान टू में किससे गुणा करें कि क्या आ जाए, सिक्स आ जाए। काफी समझदार हो गए हो आप लोग, आ जाएगा। जल्दी बताइए किससे करें, वन अपान टू में किससे मल्टीपल करें, ट्वेल्व से। दुर्गेश प्रजापति ने कहा ट्वेल्व से, नहीं गलत है, माइनस ट्वेल्व से, माइनस ट्वेल्व से करेंगे। ज्ञान जी बिल्कुल सही है। तो ये काट दोगे तो छः आएगा माइनस का, ये प्लस हो गया, मतलब माइनस का ट्वेल्व से करोगे तो ये हो गया छः, ठीक। लेकिन अभी थोड़ा मिस्टेक है, वो क्या है, जेड का क्यूब लाना है ना, जेड का क्यूब लाना है, अरे वही तो ऊपर भी था, तो स्क्वायर ले गए थे ना, अब क्या बताना इसमें, जेड का स्क्वायर भी ले जाओ, तो ये जेड का क्यूब भी आ गया, मतलब बराबर लाना है जस्ट, इसको घटा लो तो जीरो हो गया, काम खत्म इसका, घटता है ना। बचा है माइनस का जेड, क्या बचा है, माइनस का जेड। इसके आगे लिखा है गंदा लग रहा है, इसको मिटा दो, जाने दो बस। मतलब इसको समझ गए ना आप, कट जाता है, किताब उताब में लगा होता तो कुछ नहीं लिखते हैं, कोई मतलब नहीं उससे। अब ये बताओ क्या करें कि माइनस जेड हो जाए, क्या हो जाए, माइनस का जेड।
मतलब वन अपान टू जेड में जेड भी है, किससे गुणा करें कि माइनस का जेड हो जाए? जल्दी से बताओ किससे करें, किससे करें? देखो सिंपल सी बात है, केवल जेड आना चाहिए, दो को गायब करना है। क्या करना है? दो को गायब करना है। दो गायब कैसे होगा? आप जानते हो अगर यहाँ से चार से गुणा करोगे तो दो जेड आ जाएगा, आठ से करोगे तो चार जेड आ जाएगा, है ना? तो फिर वन जेड लाना है ना, वन जेड लाना है तो वन का दो गुना कर लो, दो जेड, यानी कि दो से गुणा करोगे। ध्यान रहे माइनस दो से नहीं करेंगे अब की बार, क्योंकि हमें माइनस में ही उत्तर लाना है। माइनस से करोगे तो प्लस हो जाएगा, तो प्लस दो से करेंगे तो इस तरह से ये दो से दो कट जाएगा, माइनस का जेड बराबर माइनस का जेड इक्वल हो जाएगा। बात समझ में आई ना? अरे अगर एक भी चिन्ह गलत कर दोगे ना तो क्वेश्चन पूरा गलत हो जाएगा। ये घटा लो बस, हो गया इसका काम खत्म। यहाँ प्लस चिन्ह कर लोगे घटाते समय, ये जीरो कर लो या इसे काट पीट दो, ये दोनों आप कर सकते हो, इसमें कोई भी चीज। इतना बात समझ में आई ना? लिख लीजिए। मैंने कोशिश किया कि आज से आपकी शिकवा शिकायत इससे ना रह जाए। नोट कर लीजिए, हो गया ना? अरे जी छः बजे से कोई क्लास भी चलना है भाई, यही खींच ले जाओगे सारा तो फिर अगला कब चलेगा? नोट कर लीजिए, हो गया ना? तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिलहाल ये क्लास यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगली क्लास फिर से होगी आपकी छः बजे से, आप लोग आइएगा अभी से जस्ट आठ मिनट बाद छः बजे से डीएलएड की क्लास के साथ। डीएलएड में भी बेसिक कॉन्सेप्ट होगा, ठीक है? डीएलएड में भी बेसिक कॉन्सेप्ट होगा। एक क्लास चलेगी सुबह छः बजे से, दूसरी चलेगी साढ़े छः बजे से, दो क्लास चलेंगी डीएलएड की क्लास। आप लोग देखा करिए जिसको बेसिक पढ़ना है, क्योंकि बेसिक क्लास जो होती है ना वो डीएलएड में भी वही पढ़ाई जाती है। तो छः बजे से आइएगा साथियों। अभी तक जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन यानी कि घंटी की बटन को ज़रूर दबा दीजिएगा, प्रेस द बेल आइकन, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल सके। जिनको डेली क्लास करना है, पूरा कंप्लीट कोर्स करना है, उनको व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करना होगा, फाइव फोर्टी नाइन का पेमेंट करके ज्वाइन करना होगा। जिनको एक भी रुपया का पेमेंट नहीं करना है वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करें, यूट्यूब पर ऐसे देखते रहें, व्हाट्सएप पर मैसेज ना करें, ठीक है? यूट्यूब पर देखने का कुछ भी नहीं देना आपको, सब्सक्राइब करे रहें, यूट्यूब पर देखते रहें। तो चलते हैं फिलहाल, जय हिंद। दस मिनट बाद फिर से आते हैं लगभग अगली क्लास के साथ।